Hello everyone, welcome back CivilMantraa। मेरा नाम राकेश पाठक है और मैं आप लोगों को डील कर रहा हूँ जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग। अगर बात करें जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग की तो लास्ट लेक्चर्स में हम लोगों ने देखा हुआ था कि डिफरेंट टाइप्स के जितने भी हमारे टॉपिक्स थे, लाइक अगर हम बात करें तो जिसमें हम लोगों ने देखा था कि वाटर कंटेंट ड्राई यूनिट क्या होती है और कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कॉम्पैक्शंस को अफेक्ट करते हैं। इसके अलावा हम लोगों ने ये भी देखा था कि को-, जो हमारा, अ, compaction है और कंसोलिडेशन है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस थे, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात किया था। आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर्स में हम बात करने वाले हैं फील्ड compaction इक्विपमेंट की। यानी इसका के-, मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हम जब फील्ड में जाते हैं, यानी ग्राउंड की बात हो रही है, तो वहाँ पे जब हम फील्ड कॉम्पैक्शंस करते हैं तो कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट हो सकते हैं, कौन-कौन से मेथड हो सकते हैं जिससे हम कॉम्पैक्शंस को कर सकते हैं। दूसरी हम बात करने वाले हैं कि फील्ड compaction कंट्रोल क्या होती है, उसको हम कैसे कंट्रोल करते हैं, और प्रॉक्टर नीडल मेथड क्या होता है। इससे हम फील्ड compaction जैसे देखेंगे कि फील्ड compaction कंट्रोल में हम डिफरेंट टाइप्स के मेथड्स को यूज़ करते हैं। उस मेथड में एक होता है हमारा प्रॉक्टर नीडल मेथड, इसके बारे में भी बात करेंगे। बाकी core cutter method, water sand displacement method भी होता है, जिसके बारे में हमारे सिलेबस में डिज़ाइन नहीं किया गया है, तो हम पढ़ने वाले हैं प्रॉक्टर नीडल टेस्ट के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्ट टाइम। सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं किसकी, फील्ड compaction इक्विपमेंट की। कि फील्ड compaction इक्विपमेंट का मतलब ये है कि हम तीन तरीके से soil के अंदर, फील्ड के अंदर हम क्या कर सकते हैं, soil को कॉम्पैक्शंस कर सकते हैं। कौन-कौन सा मेथड हो सकता है? पहला मेथड तो यही हो सकता है, पहला रैमिंग। एक एक के बारे में बात करेंगे अच्छे तरीके से। पहला हो सकता है रैमिंग, दूसरा हो सकता है रोलिंग, और तीसरा क्या हो सकता है, vibration. मतलब क्या है मैं बताता हूं आपको तीनों में डिफरेंसेस, ठीक है। अब बात करते हैं कि तीनों में डिफरेंसेस ये हैं कि जैसे रैमिंग है, रैमिंग में मतलब ये है कि इसमें हम Tamper, यानी कोई क्या करते हैं, हम इसमें स्टील का रॉड हो सकता है, स्टील के क्या करते हैं एक Tamper या जिसको हम रैम्पर बोलते हैं, ठीक है, Tamper या फिर इसी को हम क्या बोलते हैं, Tamper, ठीक है। इससे soil को पीटते हैं, इससे क्या करते हैं, सॉइल्स को पीटते हैं। तो एक तो ये हो गया Tamper के द्वारा टेम्परिंग करके। दूसरा क्या है, रोलिंग। रोलिंग का मतलब क्या है कि हम डिफरेंट टाइप्स के क्या कर सकते हैं, डिफरेंट टाइप्स के मैकेनिकल हम Rollers को यूज़ कर सकते हैं। Pneumatic, अ, Roller हो सकता है, सी फुट हमारा Roller हो सकता है। इसके अलावा अगर बात करें vibration, वाइब्रेशंस में क्या होते हैं, डिफरेंट टाइप्स के हम वाइब्रेशंस यानी वाइब्रेटर को यूज़ करेंगे, ठीक है। इसके द्वारा ये तीनों वो मेथड हैं जिनके द्वारा हम क्या करते हैं कि अपने सॉइल्स के कंपैक्शंस को करते हैं, ठीक है। सॉइल्स के कंपैक्शंस को करने के ये क्या है, इक्विपमेंट है।
ये मेथड है, इसके अंदर हम बात करने वाले हैं किसकी, इक्विपमेंट की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टार्ट की अगर बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं रैमिंग या Tamper मेथड। सबसे पहले किसकी बात करेंगे, रैमिंग या Tamper मेथड। सबसे पहले बात करेंगे रैमिंग या फिर Tamper. देखिए क्या है रैमिंग या Tamper. रैमिंग या Tamper क्या है, ये क्या होता है कि इस मेथड में हम क्या करते हैं, टेम्पर्ड को यूज़ करते हैं, Tamper या रैमिंग को यूज़ करते हैं। ध्यान से समझेंगे कि सर इस जो हमारा मेथड है इसमें हम टेम्पर्स का यूज़ करते हैं। सबसे पहली बात तो ये होते हैं टेम्पर्स यूज्ड होता है। ध्यान से समझेंगे, मैं शॉर्ट में ही लिखूंगा ताकि आपको समझ में भी आए और जल्दी जल्दी हम सिलेबस को कवर भी कर पाएँ, ठीक है। दूसरा क्या है कि ये टेम्पर्स होते हैं, ये जो हैंड ऑपरेटेड होते हैं। कैसे होते हैं, ध्यान देंगे, हैंड ऑपरेटेड यानी अगर हम हाथ से ऑपरेटेड अगर कर रहे हैं तो, अगर हम हाथ से हैंड ऑपरेटेड कैसे होते हैं, ये Tamper होते हैं, ठीक है, होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि कुछ इस तरीके से एक हमारा आयरन ब्लॉक होता है, ध्यान से समझेंगे, आयरन ब्लॉक होता है इस तरीके से। इसमें लकड़ी के वुडन के क्या लगे होते हैं, इसमें इसमें क्या होते हैं कि इसमें ये वुडन रॉड लगे होते हैं। ये क्या है, वुडन रॉड, वुडन यानी लकड़ी का वुड रॉड लगा होता है इस तरीके से। और इसी से हम क्या करते हैं, सॉइल्स की कॉम्पैक्शंस को करते हैं। कैसे करते हैं समझते हैं। देखिए अब इसमें क्या होता है, जो ये आयरन मैं बता रहा हूँ, ये तकरीबन ये जो आयरन का ब्लॉक है ये तकरीबन तीन से लेके पाँच के जी तक होता है। इसकी वेट होती है कितनी, तीन से पाँच के जी होती है। और वुडन रॉड होता है और इसको हम क्या करते हैं, उठाते हैं, ठीक है ना, क्योंकि soil को कॉम्पैक्शंस करता है तो हम इसको क्या करते हैं, अप साइड में कितना ले जाते हैं, एक फीट ले जाते हैं या zero point three zero, zero point three zero metre ले जाते हैं। यानी जो फॉल, जैसे ये soil है ना, तो हम इसको क्या करते हैं, यहाँ ऐसे डालेंगे, इसके ऊपर क्या करेंगे, इसको कॉम्पैक्ट करेंगे, तो ये जो हाइट होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो मीटर या फिर लगभग एक फीट होनी चाहिए, ठीक है। और इससे हम क्या करते हैं, soil को कॉम्पैक्ट करते हैं। तीसरी चीज़ ध्यान से समझेंगे, तीसरी चीज़ हमने क्या कहा, अभी हम Tamper की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अब इसमें हमने ये कहा कि अगर हम मैकेनिकल पावर को अगर यूज़ कर रहे हैं तब, सर ये तो हैंड के लिए था, अगर हम कोई मैकेनिकल Rammer अगर हम यूज़ कर रहे हैं, let us suppose कि अगर हम कोई मैकेनिकल Rammers को यूज़ कर रहे हैं जो जो ऑपरेटेड है, operated by compressed air. आप लोगों ने देखा होगा कि मैकेनिकल भी आज के टाइम में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, यही यूज़ ही होता है, हम हाथ से कितना ज़्यादा कर सकते हैं Tamper से, ठीक है। और गैसोलीन पावर, यानी गैसोलीन पावर से, जैसे जेसीबी वगैरह भी गैसोलीन या हाइड्रोलिक पावर से ही चलती हैं, ठीक है ना। तो देखिए mechanical rampers operated by compressed, इसमें एयर या गैसोलीन पावर के द्वारा भी हम क्या करते हैं, सॉइल्स को कॉम्पैक्ट करते हैं। अगर हम इसको बात करें तो ये हैवियर होते हैं, ठीक है। ये कैसे होते हैं, ये हैवियर होते हैं, इनमें जो लोड अप्लाई होता है वो थर्टी से वन फिफ्टी के जी का हम प्रेशर लगा देते हैं, ठीक है, लगा देते हैं। और इसमें हम क्या करते हैं कि up to a mass of thousand K G, यानी एक हज़ार के जी तक हम क्या कर सकते हैं, स्पेशल केसेस में soil मास को यहाँ पे हम कॉम्पैक्ट कर सकते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसके बाद चौथा पॉइंट क्या है कि यहाँ पे जो टेम्पर्स हम यूज़ कर रहे हैं ये क्या होते हैं कि ट्रेंचेस या फिर ब्रिज एब्यूटमेंट वगैरह में भी यहाँ पे हम क्या करते हैं, ध्यान से समझेंगे कि हमने ये कहा कि जो टेम्पर्स होते हैं ये कॉम्पैक्ट soil को तो करते हैं, लेकिन क्या जहाँ पे एब्यूटमेंट है या कोई ब्रिजेस वगैरह होते हैं तो क्या हम वहाँ पे भी इसको यूज़ करेंगे? नहीं, वहाँ यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ पे ये क्या होगा, सूटेबल नहीं होगा। तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये सारी टॉपिक किस में थी, रैम, रै, रैमिंग या फिर रैमर्स या टेम्परिंग में, ठीक है ना, Tamper में। अब हम बात करने वाले हैं दूसरा जो मेथड था जिसमें हमने रोलिंग की बात की थी, ठीक है। रोलिंग में हम क्या करते हैं, डिफरेंट टाइप्स की क्या करते हैं, रोलर का यूज़ करते हैं, जैसे smooth wheel roller, smooth smooth wheel roller. दूसरा जो हम यूज़ करते हैं sheepsfoot Roller. इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको थ्योरी भी दिखाऊंगा कि आपके एग्जाम में अगर आता है तो आप कैसे लिखेंगे, क्योंकि वहाँ पे तो थ्योरी भी लिखना रहता है, ठीक है। और इसके बाद आता है pneumatic, pneumatic टाइप या टायर्ड रोलर, ध्यान से समझेंगे, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली बात ये आती है कि सर आप मुझे ये बताइए कि ये जितना भी आपने ऑपरेटर्स को लिखा हुआ है ये हम कैसे कैसे होते हैं और इनका हम कैसे प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी स्मूथ व्हील रोलर की। आप लोगों ने देखा होगा कि स्मूथ व्हील रोलर जो होती है, इसे मैं दूसरे पेज पे बताता हूँ, उसके बाद मैं आपको थ्योरी दिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको थ्योरी भी दिखाने वाला हूँ कि आपको थ्योरी में क्या लिखना है, किस तरीके से लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं स्मूथ व्हील रोलर की। स्मूथ व्हील रोलर की, ठीक है, स्मूथ व्हील Roller की। स्मूथ व्हील Roller जो होती है ये क्या होती है, थ्री व्हील होते हैं, ध्यान से समझेंगे। एक आगे होता है, देखिए ड्रम टाइप का होता है, देखिए इस तरीके से एक ड्रम आगे होता है और इस तरीके से पीछे क्या होते हैं, दो ड्रम लगे होते हैं इस तरीके से। इस तरीके से क्या होते हैं, आप लोगों ने देखा भी होगा कि आगे एक ड्रम लगा होता है, जैसे रोड वगैरह बनती है तो आप लोगों ने देखा नहीं होगा कि एक जो है हार्ड स्टील ऐसे घूमता रहता है, खड़खड़ खड़खड़ आवाज़ करती है गांव वगैरह में, उसी की बात हो रही है स्मूथ व्हील Roller की। ये क्या करता है कि एक आगे होता है और दो, दो बड़े बड़े क्या होते हैं कि पीछे यहाँ पे हमारे क्या होते हैं, पहिया होते हैं, ठीक है, व्हील होते हैं। दूसरा, पहली बात तो ये, यानी हमने पहली बात क्या सीखी, पहली बात ये सीखी कि सर इसमें क्या होता है कि थ्री व्हील होते हैं, थ्री व्हील होता है जिसमें टू जो लार्ज व्हील होता है ये रियर होता है यानी आगे, ठीक है, और यानी पीछे दो पीछे होते हैं और दो पीछे हो गए ना, ये रियर में हो गए, और फ्रंट में, फ्रंट में क्या हो गया, एक होता है, फ्रंट में एक होता है। चलिए फ्रंट में होता है यानी यहाँ पे दो पीछे एक आगे। दूसरा अगर हम बात करें तो इसमें जो होते हैं वो इसमें लिखेंगे यहाँ पे कि अ टेंडेम टाइप जो स्मूथ व्हील होती हैं, स्मूथ व्हील जो Roller होते हैं, ये क्या करते हैं, ये consist of only two drum, यानी ये केवल दो ड्रम ही कंसिस्ट करते हैं, ड्रम को कंसिस्ट करते हैं, ठीक है, मतलब वन रियर और वन क्या है, फ्रंट, ठीक है, वन रियर और वन फ्रंट। तीसरा चीज़ है जो मास ऑफ स्मूथ व्हील होती है जनरली ये कितनी होती है, ये दो से उसे लेके फिफ्टीन एम जी तक होती है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। फिर हमने कहा कि इसमें हम क्या करते हैं, इसका यूज यानी सूटेबल कहाँ पे है, ये कहाँ पे सूटेबल है सर, इसको हम कहाँ यूज़ करेंगे, यानी जो हमारा स्मूथ व्हील Roller है इसका प्रयोग हम कहाँ करेंगे, तो इसका प्रयोग हम वहाँ पे करते हैं जहाँ पर हमारा क्रश्ड स्टोन बिछाया गया हो, क्रश्ड स्टोन यानी स्टोन के छोटे-छोटे टुकड़े हो, ग्रेवल हो, ठीक है ना, गिट्टी वगैरह, और जहाँ पे सैंड हो यानी सैंड में कोर्स वाला हो, कोर्स, सी फॉर कोर्स, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्मूथ व्हील Roller का प्रयोग करते हैं। दूसरा बात करते हैं किसकी, Sheepsfoot Roller की।
Sheep foot roller क्या होता है, sheepsfoot Roller का किस टाइप्स के सॉइल्स के लिए करते हैं? तो जो सीप फुट होता है हमारा, सबसे पहले ये बात करते हैं कि इसमें क्या होते हैं कि ये हमारा जो है इसमें जो सरफेस एरिया होता है, यानी जो ड्रम इसमें लगे होते हैं, इसमें भी ड्रम लगे होते हैं, जो ड्रम का सरफेस एरिया होता है, सबसे पहले बात यही करेंगे, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें ना this type of roller has many round and rectangular, has many round and rectangular shaped projection, projection attached to a steel drum. इसका मतलब क्या है, इसमें ना बहुत सारे क्या होते हैं, मैनी राउंड्स के राउंडेड और क्या होते हैं रेक्टेंगुलर शेप के प्रोजेक्शन बहुत सारे इसमें होते हैं। दूसरी चीज़, ठीक है, ये क्या होता है कि कुछ जैसे कुछ मान लेते हैं कि ये ड्रम है, तो इसमें कुछ इस तरीके के क्या होते हैं, इस तरीके के इसमें देखने को हमें लगता दिखना आता है, ठीक है ना, हमें देखने को मिलता है, इस तरीके से होता है, इस तरीके से ये कांटा टाइप का लगा रहता है, ये घूमता रहता है, ठीक है ना, इस तरीके से रहता है। और ये क्या होता है, ये हमारा घूमता है। और ये कैसे के soil के लिए बढ़िया होता है सर, ये जो होता है सूटेबल फॉर, ये किस तरह के soil के लिए सूटेबल होता है, जहाँ पे soil क्या हो, कोहेसिव हो, ठीक है, cohesive soil के लिए अच्छी होती है, यानी क्ले एंड सिल्ट। इसका एग्जाम्पल अगर हम लिखने को लिखें तो क्ले एंड सिल्ट के लिए ये सूटेबल होता है, ठीक है। अब तीसरा बात करते हैं, अभी मैं दिखाऊंगा सबका थ्योरी, अभी थ्योरी भी दिखाऊंगा इसका, क्योंकि एग्जाम में इतने से काम नहीं चलने वाला, ठीक है। तीसरा क्या है, pneumatic, pneumatic, ठीक है, टायरेड Roller. अब देखिए pneumatic में क्या होता है, इसमें क्या होता है, इसमें एक बॉक्स या प्लेटफॉर्म माउंटेड होता है। एक्सल के बीच में क्या होता है कि एक बॉक्स या प्लेटफॉर्म क्या होता है, माउंटेड होता है। ध्यान से समझेंगे, हमने क्या कहा कि इसमें एक बॉक्स या एक प्लेटफॉर्म हम कह सकते हैं, <coughs> प्लेटफॉर्म माउंटेड होता है, ठीक है, माउंटेड होता है between between axle. मतलब क्या है, जो एक्सेल होती है इस तरीके से, उसमें क्या होता है कि एक एक्सेल होती है, इसमें ना एक ड्रम या फिर प्लेटफॉर्म माउंटेड होता है, फिक्स होता है, ठीक है, इस तरीके से, इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि 80% ऑफ टोटल एरिया कवर्ड हो जाता है बाय टायर। हमने क्या कहा कि 80% एरिया जो सॉइल्स की है वो क्या होती है, अट-, अ, मतलब कवर हो जाती है टायर के द्वारा। फिर हमने ये कहा यहाँ पे कि ये जो होती है सूटेबल होती है, ध्यान से समझेंगे, ये कॉम्पैक्टेड, यानी हमने क्या कहा जो soil कॉम्पैक्ट हम कर रहे हैं उस सॉइल्स की जो थिकनेस है वो 200 mm से थिक अगर है, ध्यान से समझेंगे, थिक लेयर विथ अगर 8 से 10 पासेस ऑफ रो-, Roller हो जाती है। अगर हम 8 से 10 अगर पासेस, अगर हम क्या कर रहे हैं 8 से 10 बार Roller को पास करा रहे हैं, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं कि 200 mm तक थिक, थिक लेयर्स को हम क्या कर सकते हैं, कॉम्पैक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है, ठीक है, of the lower of the layer, इसका मतलब ये है, ठीक है। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आता है क्या, हमारा लास्ट वन आता है वाइब्रेटर। सिंपल सी बात है, लास्ट हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, थर्ड वाइब्रेटर। तो आपको पता है कि सर वाइब्रेटर जो होता है, वाइब्रेटर किसके लिए, सैंड के लिए, ध्यान से समझेंगे, सैंड या फिर कोर्स के लिए हम क्या करते हैं, मोस्टली सैंड के लिए। ये क्या होता है, बेस्ट किसके लिए होता है, ये हमारा क्या होता है, granular soils यानी सैंड के लिए ज़्यादा बढ़िया होता है। आप लोग जानते हैं कि वाइब्रेटर को जब हम क्या करेंगे, वाइब्रेटर को ऑन करेंगे तो जो हमारे soil के पार्टिकल होंगे, जो soil से क्या होंगे, सॉलिड पार्टिकल होंगे, वो वाइब्रेटर के कारण क्या होते हैं, आपस में पास आ जाते हैं, जिससे हमारी क्या होती है, सॉइल्स की शियर स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, परमेबिलिटी घट जाती है, ओवरऑल इंजीनियरिंग स्ट्रेंथ जो होती है या प्रॉपर्टी, अगर इंजीनियरिंग प्रॉपर्टी की बात करें तो वो भी क्या होती है, हमारी अच्छी हो जाती है। तो इस तरीके से हमने क्या देखा यहाँ पे, डिफरेंट टाइप्स के हम लोगों ने यहाँ पे बात किया कि डिफरेंट टाइप्स के जो इक्विपमेंट हैं उसके आधार पे हम soil का compaction किस तरीके से करते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए थोड़ा सा थ्योरी यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को कि थ्योरी में अगर आपके एग्जाम में आता है तो हम किस तरीके से इसको लिखेंगे। देखिए ये बीसी पूनमिया का रेफरेंस आप ले सकते हैं, यहाँ पे इजी लैंग्वेज में लिखा गया है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, ध्यान से समझेंगे। हमने क्या कहा यहाँ पे, ध्यान से समझेंगे। देखिए pneumatic tyre rollers range जो होती है वो क्या होती है, size from a smaller wobble wheel roller to a very heavy rollers होती है। ये क्या होती है, एक बॉक्स या प्लेटफॉर्म इसमें लगे होते हैं, माउंटेन होते हैं टू एक्सल में। फिर यहाँ पे <coughs> सॉरी, अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे जो टायर प्रेशर्स होते हैं वो 250 kilo newton per metre square होते हैं और जो प्रेशर का रेंज होता है, ये कितना प्रेशर एग्जर्ट कर सकता है, 400 से 150 की kilo newton per metre square कर सकता है, ठीक है। Smaller roller are having tyre load about 7.5 kilo newton while bigger roller have tyre load ranging from 100 kilo newton to 500 kilo newton per tyre होता है। तो आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके आराम से रीड कीजिए, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। तो ये था Pneumatic. इसके बाद यहाँ पे देखिए Pneumatic के बाद सीप फुट है, ठीक है। यहाँ पे sheepsfoot, sheepsfoot roller जो होता है वो हेलो सिलेंड्रिकल ड्रम होता है, प्रोजेक्टेड फीड एज माउंटेड होते हैं। फिर इसके बाद हमने यहाँ पे बताया था कि the loaded weight per drum, यानी जो लोडेड वेट हम ड्रम पे डालते हैं वो 15 टू 130 किलो न्यूटन्स का हम अप्लाई करते हैं। और जो फुट प्रेशर जो रेंज होता है वो 800 से three five double zero kilo newton per metre square से हम क्या करते हैं, प्रेशर्स को एग्जर्ट करते हैं, ठीक है। और रैमर्स के द्वारा 300 से 1500 न्यूटन, ठीक है। तो ये हमने देखा यहाँ पे सारी चीज़ें। और यहाँ पे वाइब्रेटर्स भी बाद में हमने बात किया था कि vibrator consist of vibrating unit of either out of balance weight tyre of pulsing hydraulic tyre mounted at a screed plate और Roller. तो ये सारी चीज़ें जितनी भी हम लोगों ने बात की ना, ये सारे के सारे आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में यहाँ से अगर बात करें तो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं, तो आप एक बार वीडियो को पॉज करके आप रीड कर लीजिए, ठीक है ना। यहाँ तक आप रीड कर लीजिए, ठीक है ना, यहाँ तक। तो आपको एक बार बेसिक बेसिक क्या होंगे आ, पता चल जाएगा कि कैसे हमारा ये सॉइल जो है compaction हुआ है और कौन कौन से मेथड जो हमने यूज़ किए हैं उसके बारे में हमने डिटेल में बात ही कर लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, क्योंकि आज जो हम कवर करने वाले थे, ठीक है ना, वो तो हो नहीं पाया क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है, ठीक है ना। देखिए आज हम लोग यहाँ पे क्या बात कर रहे थे, जैसे हम लोग बात किए हैं फील्ड compaction इक्विपमेंट की। नेक्स्ट लेक्चर्स में हम फील्ड compaction कंट्रोल और प्रॉक्टर नीडल मेथड, ये दोनों के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में, तब तक के लिए धन्यवाद।